मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम की नगरी में प्रभु राम का भव्य मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए बनकर तैयार हो गया है। निर्माण कार्य में गर्भगृह बनकर तैयार है। प्रथम फ्लोर का निर्माण कार्य चल रहा है और भगवान राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की जानी है, जिसको लेकर 22 जनवरी 2024 को मकर संक्रांति के बाद सूर्य के उत्तरायण होने के साथ ही Ram Janmabhoomi मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की तैयारी शुरू हो जाएगी। लिहाजा राम भक्तों की भी जिज्ञासा होगी कि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में किस दिन क्या होगा और यह पूरा प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम किस तरह किया जाएगा। इसी के साथ यह भी जानने की जिज्ञासा होगा कि प्राण प्रधानमंत्री मोदी जब प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के दिन 22 जनवरी को Ram Janmabhoomi परिसर पहुंचेंगे तो वह क्या-क्या करेंगे। आपके मन में उमड़ते इन्हीं सवालों के जवाब हमने तलाशने की कोशिश की है। आज हम आपको बताते हैं कि क्या है प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का पूरा शेड्यूल। तो चलिए जानते हैं।
को दिनांक सत्रह को भगवान रामलला अपने निर्माण स्थल से मंदिर में पधराए जाएंगे और वहाँ पर उनकी विधिवत स्वागत होगा। सारी पूजा जो है ये दूसरे दिन प्रातःकाल आरंभ होने वाली है दिनांक 18 को। दिनांक 18 से 22 तक ये पूजा चलेगी। वैसे ये सारी पूजाएं जो है यह यह भगवान श्री राम की प्रतिष्ठा होने के लिए, निर्विघ्नता के लिए, उनमें देवकलाओं की जागृति के लिए जो मंदिर बना है उस मंदिर की शुद्धि के लिए इस प्रकार की ये सारी पूजाएं हैं। इन पूजाओं में अनेक प्रकार के यज्ञ हैं, पारायण हैं, मंत्रों के जप हैं, आदि आदि सब चलता रहेगा। भगवान श्री रामलला की प्रतिमा, उनका विग्रह वहाँ पर स्थापित जब होगा तो उनके लिए पुष्पाधिवास, जलाधिवास, धान्याधिवास, शय्याधिवास, ये अनेक प्रकार के अधिवासन किए जाते हैं। विभिन्न प्रकार के मंत्रों से उनके ऊपर न्यास किए जाते हैं। ये सब मंत्रों के संस्कार कहलाते हैं। ये सब पाँच दिनों तक चलता रहेगा। मंत्री जी की बात केवल आपको बतलाता हूँ। प्रधानमंत्री जी जब पधारेंगे तब जाकर के पहले जटायु के सामने पुष्पांजलि अर्पित करेंगे, क्योंकि ये जटायु महाराज उन सभी बलिदानी महान वीरों के प्रतीक है, प्रतिनिधि है, जिन्होंने भगवान श्री राम जी की सेवा में अपने प्राणों को अर्पण किया है। तो जटायु से लेकर के कार सेवकों पर्यंत जो बलिदानी महात्मा हैं उन सबके प्रतीक के रूप में जटायु का पूजन होगा और तत्पश्चात भगवान श्री राम की प्रतिष्ठा के लिए प्रधानमंत्री महोदय पधारेंगे।